नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GK Prince academy पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 22 हिंदी का 50 क्वेश्चन, और ये होगा स्पेशल वीडियो एग्जाम्स के लिए, ठीक है। और ये डिस्कशन कर रहे थे, इसमें 21 प्रैक्टिस सेट हो चुका है, 50 क्वेश्चन हिंदी का, और वो उसी का चल रहा था। तो उसी के आगे का हम ये बाईसवां प्रैक्टिस सेट आज करने वाले हैं, जिसमें हम 50 क्वेश्चन हिंदी को देखने वाले हैं, ठीक है। डिटेल वाइज देखेंगे तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और पूरा देखिएगा, तभी इसका फ़ायदा जो एग्जाम में भरपूर तरीके से मिल पाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले वाले भी वीडियो आप लोग देखिएगा, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वीडियो को भी लाइक करिएगा। पहला क्वेश्चन अगर हम बात करें तो दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है। इनमें से ऑप्शन दिया गया है आधुनिक काल, भक्ति काल, रीति काल और संयुक्त काल। अगर हम इसमें आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। देखिए, हिंदी आधुनिक हिंदी साहित्य काल का विभाजन की अगर हम बात करें तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा जो विभाजित किया गया है उसी को जो है ग्रहण किया गया है हिंदी साहित्य में, और उन्होंने जो है चार युग में इन्हें बांटा है हिंदी साहित्य को। और उसमें से अगर देखा जाए तो पहला है आधुनिक काल, या फिर उसको कहते हैं वीरगाथा, सॉरी पहला है आदिकाल, ठीक है, पहला है आदिकाल या फिर उसको कहते हैं वीर गाथा काल, तो ये पहला हो जाता है। और इसके बाद दूसरा है भक्तिकाल, भक्तिकाल है दूसरा, या फिर इसको पूर्व मध्यकाल कहते हैं, ठीक है। इसके बाद तीसरा इसमें जो आता है वो है रीतिकाल। रीतिकाल की बात करें तो इसको हम कहते हैं उत्तर मध्यकाल भी कहते हैं, उत्तर मध्यकाल भी मिलता है कहीं कहीं। इसके बाद इसमें चौथा जो है वो है आधुनिक काल, ठीक है, सबसे लास्ट में आधुनिक काल आता है चौथा, और वो जो है इसको हम <clears throat> आधुनिक काल कहते हैं या फिर इसको गद्य काल भी कहा जाता है। तो इस तरीके से चार भागों में बांटा गया है और इसी को जो है प्रमाणिक मतलब पूर्ण रूप से ग्रहण किया गया, इसी को माना गया है। तो इसमें अगर देखा जाए ऑप्शन में, तो ऑप्शन में आधुनिक काल, भक्ति काल और रीति काल ये हिंदी साहित्य काल का विभाजन के अंतर्गत आता है। संयुक्त काल कोई काल नहीं होता, तो ये आपका इसमें करेक्ट आंसर जो होगा वो डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है, जो कि पूछा गया था कि इनमें से कौन सा नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था, इसमें से बताइए इसका अमीर खुसरो का जो है वास्तविक नाम क्या है। तो अमीर खुसरो के वास्तविक नाम की अगर हम बात करेंगे तो सी पार्ट हो जाएगा अबुल हसन, इसका वास्तविक नाम था। रियल नेम क्या था? अबुल हसन। अमीर खुसरो की बात करें तो इसका जन्म कब हुआ था? तो बारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था, पटियाली में, ठीक है, पटियाली उत्तर प्रदेश में पड़ता। तो यहाँ पे बारह सौ तिरपन में अमीर खुसरो का जन्म हुआ था। मृत्यु इसकी हुई तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में, और ये हुआ था दिल्ली में इसकी मृत्यु, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो अमीर खुसरो को तोती हिंद कहा जाता है।
ये इन्हें उपाधि मिली है तोती हिंद की। और इसके बाद इन्हें, इन्होंने जो है तुगलकनामा लिखा हुआ है, तुगलकनामा अमीर खुसरो के द्वारा लिखित है और ये इन्हें कव्वाली के जनक भी कहा जाता है, ठीक है, यही कव्वाली के जनक भी हैं। तो इस तरीके से ये बातें कुछ हो गई जो इंपॉर्टेंट था। अगला प्रश्न देखते हैं, विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? यानी कि विनय पत्रिका जो एक काव्य है और इसको जो है किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये सबसे पहले जान लीजिए, ये तुलसीदास के द्वारा लिखा गया है और ये किस भाषा में लिखा गया है ये बताना, ठीक है। तो तुलसीदास की अगर हम बात करेंगे तो आंसर हो जाएगा सी पार्ट, ब्रज भाषा में लिखित है और ये एक कविता संग्रह है, ठीक है, गीतों का संग्रह है और इसमें दो सौ उन्यासी स्रोत हैं। तो इस तरीके से ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आविर्भाव का समानार्थी क्या है? विश्लेषण, रूपगत, संप्रदाय या फिर अवतरण। इसमें से आविर्भाव का हमें समानार्थी शब्द बताना है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो डी पार्ट इसका सही हो जाएगा। अवतरण जो होता है वो आविर्भाव का जो है समानार्थी शब्द होता है, ठीक है। अगला प्रश्न, कनिष्का, कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की अंगुली को क्या कहते हैं? तो कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की अंगुली को कहते हैं अनामिका, जो कि डी पार्ट में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रिका का पर्यायवाची बताना है। चंद्रिका की अगर हम पर्यायवाची करें बात करें तो इसमें देखिए राइट आंसर की बात करेंगे तो सी पार्ट है। कौमुदी जो होता है वो चंद्रिका का पर्यायवाची होता है। इसके अन्य पर्यायवाची की अगर हम बात करें तो चांदनी होता है, चांदनी का ये चंद्रिका, कौमुदी, ये सब पर्यायवाची होता है, ठीक है। अन्य पर्यायवाची में ज्योत्सना आता है और <clears throat> कौमुदी होता है ही है, चंद्रतप, चंद्रतप भी होता है, चंद्रकला, ठीक है, चंद्रकला भी होता है और इसके अलावा अमृत तरंगड़ी, ठीक है, अमृत तरंगड़ी ये भी जो है क्या होता है, चंद्रिका का पर्यायवाची, सॉरी चांदनी का पर्यायवाची होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये भी याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन में भी हमें पर्यायवाची बताना है, देहधारी का पर्यायवाची क्या होता है? तो देहधारी पर्यायवाची की बात करेंगे तो ये जीव का पर्यायवाची है, करेक्ट आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। देहधारी जीव या फिर प्राणधारी इसका अन्य पर्यायवाची के अंतर्गत आता है। प्राणधारी, प्राणी, जीवधारी, देहधारी, देही, ठीक है, और शरीर, इस तरीके से इसके अन्य पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कोश, कोश शब्द युग्म का सही अर्थ बताना है। पहले वाले कोश का क्या अर्थ होता है, दूसरे वाले कोश का क्या अर्थ होता है। यहाँ पे सा डिफरेंट है और दोनों का अर्थ अलग हो जाता है। तो पहले वाले कोश का अर्थ होता है शब्द संग्रह, जहाँ पे शब्द संग्रह क्या कहा करा जाता है उसको हम इस टाइप का कोश कहते हैं, और जो दूसरा कोश है इसका मीन्स होता है खजाना। तो आंसर, सॉरी ये गलत हो गया। पहले वाले कोश की अगर हम बात करेंगे तो उसको कहते हैं खजाना और दूसरा वाला जो कोश है इसको कहते हैं शब्द संग्रह, ठीक है। पहले वाले को कहते हैं खजाना और दूसरे वाले को कहते हैं शब्द संग्रह। तो करेक्ट आंसर आपका ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है, मैंने उल्टा बता दिया था। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ए पार्ट करेक्ट होगा।
अगला क्वेश्चन हमें बताना है मिश्र वाक्य इनमें से कौन सा है। इसमें से अब उन्होंने, उसने अपना घर लुटा दिया, ये मिश्र वाक्य नहीं, ये सरल वाक्य के अंतर्गत आता है। सूरज उगने पर कुहासा, कुहासा जो है फट गया, और इसके बाद आया है कि उसके पास जो कुछ था वो खो गया। तो ये देखिए ये मिश्र वाक्य है, ठीक है। ये जहाँ पे एक उपवाक्य भी हो वहाँ पे वो मिश्र वाक्य हो जाता है, या दो वाक्यों से बना हुआ सब वाक्य जो होता है उसे मिश्र वाक्य होते हैं। तो करेक्ट आंसर होगा वो सी पार्ट राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वाह वाह में कौन सा विराम चिन्ह लगता है, ठीक है। वाह वाह शब्द में अगर देखा जाए तो इसमें विराम चिन्ह की बात करेंगे तो इसमें विस्मयादिबोधक विराम चिन्ह लगा हुआ है जो कि सी पार्ट में दिया गया है, तो आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इसमें से विकारी नहीं है। अब विकारी की अगर हम बात करें इसमें तो आंसर की बात करें तो सी पार्ट है विलोम। संज्ञा, क्रिया, सर्वनाम, ये सब विकारी शब्द के अंतर्गत आते हैं, लेकिन विलोम जो है अंतर्गत इसके अंतर्गत नहीं आता, ठीक है। अभिमानी का विलोम क्या है, अगले प्रश्न बताना है, तो अभिमानी का विलोम निरभिमानी होता है जो कि सी पार्ट में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें विलोम शब्द में बताना है कौन सा गलत रूप से लिखा हुआ है। घात का प्रतिघात विलोम होता है, प्रसारण का संकुचन विलोम होता है, शाश्वत का सदैव लिखा हो जो कि गलत है, शाश्वत का होता है नश्वर विलोम, ठीक है। शाश्वत का विलोम जो होता है वो क्या होता है, नश्वर होता है, और जो कि यही गलत है, और यही हमें बताना था कि कौन गलत है, असंगत है, तो सी पार्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। खग का विलोम मृग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है सोने की सुगंध मुहावरा का सही अर्थ क्या होता है। तो सोने में सुगंध, इसका अर्थ बताना है मुहावरा, इस मुहावरे का अर्थ क्या बता आ, क्या होगा ये बताना, ठीक है। तो देखिए इसका मतलब होता है सुंदर वस्तु में और गुण होना, उसको हम कहते हैं सोने में सुगंध। तो इस तरीके से आंसर इसका क्या हो जाएगा, ए पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लड़कों में लड़का बूढ़ों में बूढ़ा, इस मुहावरे का अर्थ बताना है। लड़कों में लड़का बूढ़ों में बूढ़ा मुहावरे के अर्थ की बात करेंगे तो इसका मीन्स होता है सर्वप्रिय होना। आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आंधी आवे बैठ गंवावे, इस लोकोक्ति का अर्थ बताना उपयुक्त अर्थ क्या होगा, तो इसका अर्थ होता है विपरीत परिस्थिति में भी उपयुक्त समय आने का इंतजार करना, ये इसका आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। प्रिविलेज, प्रिविलेज का हिंदी अनुवाद बताना है क्या होता है। प्रिविलेज का हिंदी अनुवाद क्या होता है, प्रिविलेज मीन्स विशेषाधिकार, इसका हिंदी अनुवाद होता है जो कि ए पार्ट में दिया गया है। पूर्वाभ्यास को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, पूर्वाभ्यास को अंग्रेजी में कहा जाता है रिहर्सल, जो कि बी पार्ट में दिया गया है, करेक्ट है। बाकी रिफ्यूट की बात करें तो इसका मतलब होता है खंडन, ठीक है। रिफ्यूट मीन्स खंडन होता है। रेकॉन, रेकॉन मीन्स होता है मानना, यानी कि इसको अन्य इंग्लिश की बात करें तो बिलीव जिसको कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो रीडम दिया गया है, रीडम मीन्स होता है छुड़ाना या फिर मिटाई गई कंप्यूटर फाइल को पुनः प्राप्त करना, उसको रीडम कहते हैं। तो इस तरीके से इसमें जो करेक्ट आंसर आपका होगा रिहर्सल, रिहर्सल का होता है पूर्वाभ्यास।
चलिए अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियाँ हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी भाषा की अगर हम बात करेंगे तो विख्यात टोटल पाँच हैं। आंसर इसका करेक्ट डी पार्ट हो जाएगा। पांच बोलियाँ कौन कौन सी हैं? तो पहला उसमें आता है पूर्वी बोली, दूसरा आता है पश्चिमी बोली, तीसरा है राजस्थानी बोली, चौथा है इसमें पहाड़ी बोली और पांचवा आता है जो बिहारी बोली, ठीक है। तो इस तरीके से पांच प्रकार की बोलियाँ होती हैं और इसके अंतर्गत भी, भी जो है उपबोलियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बिहारी हिंदी का रूप नहीं, देखिए इसमें पूछा गया कि बिहारी हिंदी का कौन सा रूप नहीं है, तो भोजपुरी, अवधी, मगही, मैथिली। इसमें से अगर देखा जाएगा तो बिहारी हिंदी के रूप में अवधी भाषा नहीं होता, बाकी बिहारी के तीन होते हैं, भोजपुरी, मगही और मैथिली। अवधी जो है ये पूर्वी भाषा के अंतर्गत आता है, ठीक है। अवधी किसके अंतर्गत आता है? पूर्वी हिंदी के बोली के अंतर्गत आता है। अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी ये तीन आते हैं पूर्वी हिंदी के। नेक्स्ट क्वेश्चन, तक शब्द किस वर्ग का होता है? तक शब्द की अगर हम बात करेंगे तो ये निपात होता है। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। मैंने आम खा लिया है, वाक्य में प्रयुक्त काल बताना है, किस काल में ये सब वाक्य जो है लिखा हुआ है। तो इसके अगर हम आंसर की बात है तो आसन्न भूतकाल में लिखा हुआ। आसन्न भूत मीन्स कि अभी अभी जस्ट काम समाप्त हुआ हो तो उसको हम कहते हैं कि आसन्न भूत, ठीक है। भारतीय भारतीय शब्द का बहुवचन क्या होता है? इसमें से अगर हम आंसर की बात करेंगे तो आंसर ये पार्ट हो जाएगा भारतीयों, भारतीय का बहुवचन भारतीयों होता है। अभी तभी व्याकरण की दृष्टि से जो है क्या हो, यह क्या है, संज्ञा है, सर्वनाम, अव्यय या फिर काल है। अभी तभी जो है एक प्रकार का अव्यय है, तो आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्न में से भाववाच्य वाक्य का चयन करिए, इसमें से कौन सा भाववाच्य वाक्य है? तो इसमें से अगर देखा जाए तो डी पार्ट जो उन लोगों से आज खेला नहीं जाता, ये जो है एक भाववाच्य इसमें आ रहा है, तो ये भाववाच्य जो है वाक्य के अंतर्गत आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आचार्य शब्द का पुल्लिंग क्या होता है? आचार्य का पुल्लिंग की अगर हम बात करें तो आचार्य होता है, जो कि बी पार्ट में लिखा हुआ है, ठीक है। संज्ञा के जिस रूप से स्त्रीत्व का बोध हो उसमें कौन सा लिंग होता है? तो संज्ञा के जिस रूप से स्त्रीत्व का बोध हो तो उसको स्त्रीलिंग कहते हैं, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बताना है कि किस वाक्य में अपादान कारक है, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ठीक है। तो अपादान कारक का परसर्ग जो होता है वह से होता है, वो भी अलग होने की परिस्थिति दर्शा रहा होता है। तो इसमें अगर देखा जाए तो वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, तो यहाँ पे जो है वृक्ष लगा हो, वृक्ष से क्या है पत्ते जो है गिर रहे हैं, तो इस तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे अपादान कारक हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर ए पार्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ बड़े चोर, आठ बड़े चोर पकड़े गए थे, पुलिस की लापरवाही से आधे चोर भाग गए, वाक्य में किन शब्दों में विशेषण विशेष संबंध नहीं है? तो इसमें अगर देखा जाए तो पुलिस की लापरवाही जो दिया गया है इसमें विशेषण विशेष संबंध नहीं है, तो आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। पशुता शब्द किसका उदाहरण है? तो पशुता शब्द की अगर हम बात करेंगे तो ये भाववाचक संज्ञा का उदाहरण होता है, आंसर करेक्ट सी पार्ट हो जाएगा। कातपीय हिंदी व्याकरण की संज्ञा प्रतिनिधि शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो इसके अगर हम आंसर की बात करें तो सर्वनाम के लिए प्रयोग करते हैं, तो आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से अकर्मक क्रिया क्रियार्थक वाक्य कौन सा है? इसमें से अकर्मक क्रियार्थक वाक्य की बात करेंगे तो ये पार्ट हो जाए, बूंद बूंद से घड़ा भर जाता है, ये अकर्मक क्रियार्थक वाक्य के अंतर्गत आता है। लाखों लोगों ने इसे महसूस किया, वाक्य में कौन सा विशेषण है? इसमें से विशेषण शब्द की पहचान करना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा सी पार्ट, लाखों जो लिया गया है ये एक प्रकार का विशेषण है। इनमें से कौन सा रूढ़ शब्द है, विशेष है? रूढ़ शब्द की बात करा इसमें से कौन सा हो जाएगा? तो रूढ़ शब्द इसमें दवा, जो रूढ़ शब्द के अंतर्गत आता है, ठीक है, तो आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द बताना है, इसका आंसर क्या होगा? तो करोड़, तेल, पीपल, दिन। इसमें से अगर देखा जाए तत्सम शब्द तो तत्सम जो डी पार्ट में लिखा हुआ है दिन, ये जो है तत्सम शब्द के अंतर्गत आता है, ठीक है। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? अग्नि, घोटक, घट और मोती। अगर हम बात करें मोती की तो मोती तत्सम शब्द नहीं होता। कहावत शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय क्या होता है? कहावत शब्द में अगर देखा जाए तो आवत शब्द प्रत्यय लगता है, प्रत्यय जो होता है वो शब्द के बाद में लगता है और उपसर्ग जो होता है वो शब्द के पहले लगता है। तो प्रत्यय इसमें पूछा गया तो आवत शब्द प्रत्यय हो जाएगा, ठीक है। किस उपसर्ग में छोटा आ उपसर्ग लगा हुआ है? तो उपसर्ग जो होता है वो शब्द के पहले लगता है, तो इसमें देखा जाए तो अभाव में जो है छोटा आ उपसर्ग लगा हुआ है, ठीक है। मुंह तोड़ शब्द में कौन सा समास है? मुंह तोड़ शब्द में देखा जाए देखेंगे तो ये पार्ट हो जाएगा, तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। कर्मधारय समास का उदाहरण बताना है। कर्मधारय समास के उदाहरण की बात करें, विशेष विशेषण का संबंध हो तो श्वेत पत्र जो है इसका आंसर हो जाएगा, सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न में समुद्रोर्म समुद्रोर्म का सही संधि विच्छेद इसमें से बताना है। तो समुद्र प्लस ऊर्म होता है, जो कि दिया गया करेक्ट सी पार्ट में, समुद्र प्लस ऊर्म, ठीक है, राइट आंसर इसका सी पार्ट हो जाए। इसमें कौन से संधि का उदाहरण है? तो ये गुण स्वर संधि का उदाहरण है। अगले प्रश्न में बताना कौन सा विसर्ग संधि है। विसर्ग संधि की बात करेंगे तो ए पार्ट हो जाए, निरंतर जो है ये विसर्ग संधि है, ठीक है। इसका अगर हम विच्छेद करते हैं तो निह प्लस अंतर आता है और जहाँ पे विसर्ग ये दो बिंदी आ जाए वहाँ पे विसर्ग संधि होता है। तो इस तरीके से यहाँ पे निरंतर जो है वो विसर्ग संधि के अंतर्गत आएगा। दिग्गज शब्द जो है ये व्यंजन संधि है, जगदीश भी व्यंजन संधि का उदाहरण है, महिष जो है ये गुण संधि का उदाहरण है, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जो है अशुद्ध है इसमें से, यानी कि गलत वाक्य कौन सा है? तो इसमें अगर देखा जाएगा तो आंसर देखिए, ये एक गंभीर समस्या, ये सही है वाक्य, ठीक है। मुझे बड़ी भूख लगी है, गलत है, ठीक है, बड़ी भूख नहीं होता है यहाँ पे। मैंने राम से पूछा, ये भी सही है, वो घर गया, ये भी सही है। तो आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो बी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्य में से रेखांकित शब्द का शुद्ध वर्तनी करना है। अत्यधिक जो लिखा हुआ है ये गलत लिखा हुआ है, इसको सही कैसे किस प्रकार लिखा जाता है? तो ये पार्ट में जो लिखा हुआ है ये सही रूप से लिखा हुआ तो करेक्ट आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इनमें से कौन सा वर्ण संयुक्त व्यंजन है? संयुक्त व्यंजन की बात करें तो दो वर्णों से मिले हुए व्यंजन को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। इसमें से देखा जाए तो बी पार्ट हो जाएगा छा, टोटल चार संयुक्त व्यंजन है, ठीक है। छा है, त्रा है, ज्ञा है और श्रा है। तो इस तरीके से इसमें जो है टोटल चार वर्ण हैं जो कि संयुक्त व्यंजन की संज्ञा दी जाती है, तो याद रखिएगा।
कौन सा कथन जो है इसमें से गलत है? अर्धशासकीय पत्र मित्रतापूर्ण भाषा में लिखा जाता है, ऑप्शन ये है, तो ये सही है, ठीक है। अर्धशासकीय पत्र मित्रतापूर्ण भाषा में ही लिखते हैं। संबोधन के लिए प्रिय लिखा जाता है, ये भी सही है। स्वनिर्देश के लिए आपका सद्भावी सिंसियरली लिखा जाता है, ये भी सही है। इसमें भेजने वाला हस्ताक्षर करके पद का उल्लेख करता है, तो ये गलत है, ठीक है, हस्ताक्षर नहीं किया जाता। तो आपका आंसर इसमें डी हो जाएगा, गलत ऑप्शन की पहचान करनी थी। अब अगला क्वेश्चन गद्यांश को पढ़ के देना, गद्यांश को पढ़ेगा, हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें देखा जाए तो लेखक के अनुसार विज्ञान किस पर आधारित है, आश्रित है, सॉरी। तो लेखक के अनुसार विज्ञान की बात करेंगे तो विज्ञान जो है प्रमाण पर आश्रित है, जो कि इसमें आप गद्यांश पढ़ेंगे तो आपको इसका आंसर जो है यही निकल के आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विज्ञान और धर्म दोनों का अंतिम लक्ष्य क्या है? तो विज्ञान और धर्म दोनों का अंतिम लक्ष्य है सत्य की खोज करना, जो कि डी पार्ट में दिया गया है। मनुष्य अंधविश्वासी कैसे बन सकता है? इस गद्यांश के अनुसार जब पढ़ेंगे तो मनुष्य जो होता है वो इन तीनों कारणों से जो है अंधविश्वासी बन सकता है। मनुष्य स्वयं के असहाय मानकर और इसके बाद स्वर्ग के आकर्षण से, नरक के भय से, तो इस तरीके से अंधवासी अंधविश्वासी बन सकता है। तो इन तीनों कारणों से बन सकता है। तो correct answer D part right हो जाएगा, ठीक है। विज्ञान किस पर विश्वास करता है? विज्ञान जो है वो सत्य पर विश्वास करता है। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। तो ये था आज का ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने देखा, डिस्कशन किया। अगर वीडियो पसंद आया तो फटाफट लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही में अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। चलिए आज का वीडियो पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.